तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो, एक अच्छा सा क्वेश्चन है। इसमें कहता है which of the following quantity remains constant in a planetary motion. अगर कोई प्लेनेटरी मोशन हो रहा है जो कि elliptical orbit में है तो कौन सी क्वांटिटी इसमें से कांस्टेंट है? क्या स्पीड कांस्टेंट रहेगा? देखो ये सन है और ये जो है प्लेनेट है, तो अगर सन और प्लेनेट के बीच में बात करोगे तो हम सबको पता है अगर ये प्लेनेट ऐसे मूव कर रहा है तो इस वाले जो पॉइंट पर, इस वाले पॉइंट पे स्पीड सबसे ज़्यादा होती है सबसे पास में, और उसकी डायरेक्शन ऐसे होती है। इस पॉइंट पे स्पीड मिनिमम होती है, तो ना वेलोसिटी कांस्टेंट है ना ही स्पीड कांस्टेंट है, तो जो फर्स्ट ऑप्शन है वो बिल्कुल गलत है। तो जो काइनेटिक एनर्जी सेम रहेगी क्या? तो काइनेटिक एनर्जी सेम रहेगी नहीं, बी ऑप्शन। जब speed of A is not equal to speed at the point B, मतलब ए पॉइंट और बी पॉइंट पर स्पीड अलग अलग है, हर पॉइंट पे स्पीड अलग अलग है, यहाँ पर स्पीड अलग है भाई, हर पॉइंट पे स्पीड अलग है। तो काइनेटिक एनर्जी किसी पॉइंट पे देखोगे तो kinetic energy at B half M V square और पॉइंट ए पर, और दूसरे पॉइंट पर अगर काइनेटिक एनर्जी देखोगे तो half mass of the planet और वेलोसिटी we का स्क्वायर। तो जब वेलोसिटी इक्वल ही नहीं है तो काइनेटिक एनर्जी कैसे सेम हो जाएगा मेरे भाई? इतना तो सबको पता है, छोटे छोटे जो एल के जी यू के जी में बच्चे पढ़ते हैं, नादान बच्चे, वो भी जानते हैं कि kinetic energy half M V square होता है, और अगर मास सेम नहीं है तो काइनेटिक एनर्जी सेम नहीं होगा, तो ए भी ऑप्शन गया। तो एंगुलर, एंगुलर स्पीड, एंगुलर स्पीड क्या होती भाई? तो एंगुलर स्पीड ओमेगा। तो क्या एंगुलर स्पीड सेम होगी? तो चलो देख लेते हैं। तो एंगुलर स्पीड अगर तुम देखोगे तो angular speed, angular momentum L is equal to I omega होता है, ठीक है। तो एंगुलर मोमेंटम तो कंजर्व रहता है, तो एंगुलर मोमेंटम कंजर्व रहता है, तो moment of inertia is inversely proportional to omega. मतलब अगर प्लेनेट है तो अगर प्लेनेट, अ, अ, मोशन कर रहा है तो इस प्लेनेट का इनिशियल एंगुलर मोमेंटम फाइनल के इक्वल है, तो तुम देखोगे एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट है। तो दो पॉइंट का जब लीनियर स्पीड, हाँ दो पॉइंट का कंपेयर करोगे ए और बी का, तो एंगुलर मोमेंटम सेम होगा, तो I one omega one is equal to I two omega two. तो जो ओमेगा होता है वो V is equal to R omega होता है, तो ओमेगा की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से भी अपन आर, तो वी वन और ए आ जाएगा आई टू और that is V two upon R. तो ये पूरा का पूरा आई प्रोडक्ट कांस्टेंट है, लेकिन वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं है ना, ओमेगा अलग अलग है क्योंकि लीनियर, लीनियर स्पीड ही अलग अलग है, तो भी डिफरेंट है तो ओमेगा भी क्या होगा भाई, ओमेगा भी डिफरेंट होगा, तो एंगुलर स्पीड इसका अलग अलग आएगा, मतलब डी ऑप्शन भी, अ, गलत है। एंगुलर मोमेंटम, तो एंगुलर मोमेंटम क्या था, एंगुलर मोमेंटम डी ऑप्शन अगर चेक करोगे तो किसी भी पॉइंट पर अगर तुम देखोगे तो angular momentum L is equal to I omega, इसका ये क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है। तो एंगुलर मोमेंटम एल, तो I M V R, angular momentum को ऐसे भी लिख सकते हैं। तो इसका प्रोडक्ट क्या है भाई, एक इसका प्रोडक्ट कांस्टेंट है। क्यों, क्यों कांस्टेंट है? एंगुलर मोमेंटम कम करने, जब टाउ एक्सटर्नल जीरो होता है तो एल क्या होता है, कांस्टेंट होता है। तो आई होप कि ये सब बात आपको पता होगा। टाउ जीरो कैसे है भाई, देखो प्लेनेट कहीं भी रहे, नेट अगर इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे टॉर्क लोगे तो ग्रेविटेशनल का टॉर्क, जो ग्रेविटेशनल फोर्स है यहीं ओ से पास हो रहा है, तो इसका टॉर्क ओ पर कितना बना, जीरो। ये भी यहीं से पास हो रहा है तो इसका टॉर्क ओ पे कितना बना, जीरो। जब यहाँ है तभी भी वो सेंटर से ही पास हो रहा है, जब यहाँ है तभी भी यहाँ से पास हो रहा है ओ से। तो जब external torque is equal to, जब कोई फोर्स वहीं से पास होता है तो उसका टॉर्क कितना बन जाता है भाई, तो उसका टाउ हो जाता है जीरो। तो हर पॉइंट पे टाउ जीरो, प्लेनेट कहीं भी हो, that's why angular momentum constant रहेगा। तो अगर एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट रहेगा तो हमारा डी ऑप्शन सही बन जाता है। तो आई होप कि आपको मज़ा आ गया होगा ये क्वेश्चन समझ के। तो अपना ख्याल रखें, मोटिवेटेड रहिए। Thanks for watching this video.